नमस्कार, YourGuide TV news channel में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉप टेन। मैं हूं Amanjot Kaur, हाजिर हूं आज 7 जुलाई मंगलवार की 10 बड़ी खबरों के साथ। देश विदेश की बड़ी खबरों पर चर्चा करने के लिए बने रहे हमारे channel YourGuide TV news के साथ। तो चलिए आज की ताज़ा खबरों के साथ शुरू करते हैं। भारत में सात लाख के पार कोरोना मरीज, तेजी से बढ़ रहा है संक्रमण। भारत में कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। भारत में कुल कोरोना मरीजों की संख्या सात लाख के पार हो गई है। भारत में अब तक एक करोड़ लोगों की कोरोना जांच हुई है। देश में हर रोज दो लाख से ज्यादा लोगों की कोरोना जांच की जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, चीन ने अमेरिका के साथ पूरी दुनिया का बहुत नुकसान किया है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर चीन पर भड़के हैं। ट्रंप ने सोमवार को कहा है कि चीन ने अमेरिका और दुनिया का बहुत नुकसान किया है। कुछ दिन पहले अमेरिका के विदेश मंत्री ने कहा था कि दक्षिण पूर्व एशिया में चीन से बढ़ते खतरे की वजह से यूरोप से सेना हटाकर एशिया में तैनात की जा रही है। ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका में गाउन, मास्क और सर्जिकल सामान बन रहा है, जो पहले केवल विदेशी जमीन खासतौर पर चीन में बनते थे, जहां से यह वायरस और अन्य चीजें आई हैं। चीन में इस बीमारी को छिपाया, जिससे यह पूरी दुनिया में फैल गई। एम्स में चौथी मंजिल से कूदकर कोरोना मरीज ने की खुदकुशी। दिल्ली एम्स में एक कोरोना मरीज ने चौथी मंजिल से कूदकर खुदकुशी कर ली। वह 24 जून से एम्स में भर्ती था। कुछ दिन पहले उसकी ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी भी हुई थी। मरीज पेशे से पत्रकार था और दिल्ली के भजनपुरा में रहता था। चौथी मंजिल से कूदने के बाद गंभीर चोट की वजह से उसे आईसीयू में रखा गया था। परमाणु हथियारों से लैस अमेरिकी फाइटर जेट ने दक्षिण चीन सागर को घेरा, देखती रह गई चीनी सेना। दक्षिण चीन सागर में जारी अमेरिकी युद्ध अभ्यास में यूएस नेवी जोरदार शक्ति प्रदर्शन कर रही है। चीन की धमकी के बाद अमेरिका के 11 फाइटर जेट ने एक साथ साउथ चाइना सी के विवादित इलाके में उड़ान भरी है।
परमाणु बम ले जाने में सक्षम अमेरिका के बी फिफ्टी टू एच बम वर्षक विमान के साथ अमेरिका के 10 अन्य फाइटर जेट और निगरानी विमानों ने रविवार को एक साथ दक्षिण चीन सागर में उड़ान भरी। अमेरिकी नौसेना दिन और रात दोनों ही समय में युद्ध अभ्यास करके चीन को किसी भी दुस्साहस के खिलाफ सख्त संदेश दे रही है। युद्ध अभ्यास का मकसद इस इलाके के हर देश को उड़ान भरने, समुद्री इलाके से गुजरने और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के मुताबिक संचालन करने में सहायता देना है। नहीं कैंसिल होंगे फाइनल ईयर के एग्जाम, डिटेल्स जारी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने केंद्रीय उच्च शिक्षा सचिव को एक पत्र लिखकर यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों द्वारा परीक्षाओं के आयोजन को मंजूरी दे दी है। अब कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में फाइनल ईयर के एग्जाम्स अनिवार्य रूप से होंगे। यूजीसी ने यूनिवर्सिटियों के लिए एग्जाम और एकेडमिक कैलेंडर से संबंधित जो गाइडलाइंस जारी की हैं, उसी के मुताबिक फाइनल टर्म्स के एग्जाम होंगे। यूजीसी ने अभी कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है, लेकिन सूत्रों के मुताबिक अब यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी भी फाइनल ईयर की परीक्षाओं को रद्द करने की सिफारिश नहीं करेगा। भारत ने चीन की दुखती रग पर रखा हाथ, आर्थिक और कूटनीतिक स्तर पर पहुंचाई बड़ी चोट। भारत की सख्ती और जबरदस्त कूटनीतिक कदमों को देखकर चीन ने अपने सैनिकों को गलवान घाटी से डेढ़ किलोमीटर पीछे बुला लिया है। भारत ने न केवल आर्थिक तौर पर चीन पर प्रहार किया, बल्कि कोरोना की वजह से बदनाम चीन को करारा कूटनीतिक जवाब भी दिया है। चीन के साथ भारत ने कई बार कमांडर स्तर की बातचीत की, लेकिन चीन मानने को तैयार नहीं था। हालांकि भारत भी अब अपनी बात पर अड़िग रहा और किसी भी स्तर पर समझौता करने को तैयार नहीं है। प्राइवेट ट्रेन में कंपनी तय करेगी किराया, इस तरह होगी प्रॉफिट शेयरिंग। प्राइवेट ट्रेन को लेकर बड़ी खबर, कंपनियां तय करेंगी किराया। ग्रॉस रेवेन्यू के आधार पर होगी प्रॉफिट शेयरिंग। रेलवे प्राइवेट कंपनियों के साथ मिलकर ग्रॉस रेवेन्यू की परिभाषा तय करेगी। अगर सब कुछ सही रहा तो 2023 में दौड़ने लगेगी प्राइवेट ट्रेन।
पैंसठ लाख पेंशन धारकों के लिए गुड न्यूज़, पेंशन राशि बढ़ाने के लिए हेमा मालिनी ने पीएम को लिखा खत। हेमा मालिनी ने पेंशन धारकों को न्याय दिलाने की मांग को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। पेंशन फंड में पेंशन राशि कटवाने के बावजूद सेवानिवृत्ति के बाद न मात्र दो सौ रुपये से लेकर तीन हजार रुपये तक पेंशन मिलती है। राष्ट्रीय संघर्ष समिति के अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत ने उम्मीद जताई है कि पाँच सौ उनसठ दिन से जारी बुलढाणा अनशन समाप्त होगा और पेंशन धारकों को न्याय मिलेगा। राहुल गांधी ने वेंटिलेटर को बनाया मुद्दा, पूछा क्यों घटिया सामानों की हो रही है खरीद। पीएम केयर फंड को लेकर कांग्रेस पहले भी मोदी सरकार पर निशाना साधती रही है। इस दफा राहुल गांधी ने वेंटिलेटर का मुद्दा उठाया और पूछा कि क्यों घटिया सामान की खरीद हो रही है। राहुल गांधी ने कहा कि जनता के पैसों की बर्बादी हो रही है, उसका दुरुपयोग बंद होना चाहिए। काम की तलाश में फिर शहरों की तरफ वापस लौटने लगे हैं प्रवासी श्रमिक। कोरोना संक्रमण की वजह से लागू हुए लॉकडाउन में प्रवासी श्रमिक अपने गांव की तरफ लौट गए थे। लॉकडाउन टू शुरू होते ही कंपनी मालिक श्रमिकों को वापस बुला रहे हैं। श्रमिकों के वापस लौटने से उद्योग रफ्तार पकड़ेगा और रोजगार बढ़ेंगे। आज की खबरों में बस इतना ही। ऐसी ही और ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहें हमारे channel YourGuide TV news के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।